तो जेटली के निधन के बाद पक्ष और विपक्ष के नेताओं ने उनके निधन पर गहरा शोक जताया है। यूपी के सीएम ने गहरा शोक जताते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश का वो राज्यसभा में प्रतिनिधित्व करते थे, उनके जाने से पूरे उत्तरवासियों को गहरा दुख है। सीएम जयराम ने कहा कि वो bjp के सच्चे सिपाही थे, उनके जाने से पार्टी के साथ साथ राष्ट्र को क्षति पहुंची है। सीएम रावत ने कहा कि bjp को दिनों दिन गहरे और दुखद झटके लग रहे हैं, जेटली के योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकेगा।
मैं अभी दिल्ली जाने का कार्यक्रम बना रहा हूं और अपने प्रदेशवासियों की तरफ ओर से अरुण जी को श्रद्धांजलि दूंगा, क्योंकि राज्यसभा में उत्तर प्रदेश का प्रतिनिधित्व करते थे और इसलिए उनके प्रति अपनी विनम्र श्रद्धांजलि हम लोग अर्पित करेंगे।
और पूरे देश ने एक बहुत बड़ा, बड़ा नेता Arun Jaitley जी को खोया है। और ये क्षति पूरे राष्ट्र के लिए है, पार्टी के लिए तो है ही है। और पिछले कुछ अरसे से इस प्रकार से देश ने अनेक नेता खोए हैं और आज सचमुच में बहुत दुखी है हृदय जब हमने देश के एक और वरिष्ठ नेता Arun Jaitley जी को खोया है।
एक के बाद एक दुखद घटनाएं हो रही हैं। एक साल में ही हमारे देश में और चाहे प्रदेश में हो, हमारे बहुत ही जो मूर्धन्य कार्यकर्ता कहना चाहिए, लीडर कहना चाहिए, वो हमसे बिछुड़ गए हैं। अरुण जी एक बहुत ऊंचे विचारक, चिंतक, चाहे एक विधिवेत्ता के नाते, एक कुशल वित्त मंत्री के नाते उनकी एक अपनी पहचान थी। जो देश के बुद्धिजीवी वर्ग है, बुद्धिजीवी वर्ग में उनकी एक अपनी पकड़ थी और बुद्धिजीवी वर्ग उनको एक अलग से उनको एक सम्मान की दृष्टि से देखता था।
तो तीनों ही राज्यों के सीएम को आपने सुना, जिसमें उनका कहना था कि बुद्धिजीवी वर्ग में उनकी एक अहम भूमिका थी, आर्थिक मामलों में उनकी पकड़ थी।